अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। Video को अभी तक Like नहीं किया तो Video को Like कर दो और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल बटन प्रेस कर दो। बेल बटन प्रेस कर दिया, अब ऑल पर क्लिक कर दो ताकि आपको मेरी आने वाली हर नई Video का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ Pasta, Macaroni कह लो, Pasta कह लो। तो Macaroni जो है उसको मैंने पहले बॉयल कर लिया नमक और ऑयल डाल के, तो पानी बॉयल किया, फिर उसमें Macaroni डाल दी थी। और ये रेसिपी जो है ना आप को बहुत पसंद आने वाली है। आपको क्या, आपका Pasta Macaroni खाने वालों को भी बहुत पसंद आएगी, यकीन जान लो। तो यहाँ पर मैंने वेजिटेबल्स जो है ना, मटर, शिमला मिर्च मतलब कि ग्रीन बेल पेपर और गाजर जो है वो भी कट कर लिया और प्याज और टमाटर भी कट कर लिया। मैंने लहसुन और अदरक जो है उसको क्रश करके मतलब कि कूट के अच्छी तरह से तो उसको ऑयल में फ्राई किया और फिर उसमें चिकन ऐड कर दिया है। बोनलेस मैंने यहाँ पर लिया है हाफ़ के जी। तो यहाँ पर इसको मैंने इसमें फ़्राई कर लेना है। इसमें फ़्राई करने से ये क्या होता है कि इसकी जो स्मेल होती है ना चिकन की एक, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और और स्पाइसेस में आप क्वांटिटी के मुताबिक नमक, सुरह मिर्च, काली मिर्च, हल्दी और शान का जो तिक्का मसाला होता है ना वो डालो तो टेस्ट जो है वो दोबाला हो जाता है। और जैसे ही मैंने जो चिकन है उसको पाँच मिनट के लिए फ़्राई किया और उसके बाद उसमें प्याज डाल लिए। प्याज पहले नहीं डालने, बड़ी मज़े की आपकी <laughs> Macaroni Pasta जो है ना जो भी कहते हो वो बनेगा। और साथ ही मैंने टमाटर और प्याज फिर डाल दिए और टमाटर और प्याज डालने के बा एक मिनट बाद मैंने सारी सब्ज़ियाँ डाल दी। आप इसमें आलू भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे ऐड नहीं की है। मैंने सिर्फ मटर, शिमला मिर्च और गाजर ऐड की है। तो इसको जो है ना अब मैंने बिल्कुल हल्की आंच पे एक मिनट के लिए फ़्राई करना है। यकीन जानो इतनी टेस्टी कोई बनेगी ना कि आप लोग उंगलियां चाटते रह जाओगे और जो भी खाएंगे वो उंगलियां ही चाटेंगे और आपकी तारीफ़ें भी काफ़ी होंगी। आप सोच रहे होंगे कि ये खुद ही अपनी तारीफ़ें कर रही है। हाँ मैं कर रही हूँ, लेकिन आपकी भी होंगी इंशाल्लाह। इस मेथड से बनाओ। और साथ ही एक मिनट बाद फिर हमने अपने स्पाइसेस ऐड कर लेने हैं। और स्पाइसेस जो है ना आप क्वांटिटी के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब मैं वो ज़्यादा सारी बना रही हूँ क्योंकि मेरे घर में मेहमान हैं, तो इसलिए, क्योंकि आपको पता है मेरी आंटी और उनके बच्चे आए हुए हैं तो उनके लिए मैं बना रही हूँ। और उनको मेरे हाथ की Macaroni जो है ना वो बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वो कहते हैं कि आज आप बनाओ। ऐसे जब से आंटी आई हैं ना, आंटी कुकिंग कर रही हैं, इसीलिए आपको जो है ना मैं नज़र नहीं आ रही किचन में। तो यहाँ पर जो है ना अब मैं बना रही हूँ।
सब्ज़ियाँ जो है ना देखें, इसको मैंने डालने के बाद ना स्पाइसेस दो मिनट फ्राई किया सिर्फ। अब मैं इसको जो है ना लिड कवर करके ढक्कन डाल के, ढक्कन रख के, डाल के नहीं सॉरी, ढक्कन से कवर करके हल्की आंच पे पाँच मिनट के लिए दम पे लगा दूंगी। इसमें चिकन भी गल जाएगा और सब्ज़ियाँ भी सारी गल जाएंगी और नरम पड़ जाएंगी और जो मटर है ना वो भी मतलब नरम पड़ जाएंगे और पानी हमने ऐड नहीं करना, यही खसूसियत है। अगर आप पानी डाल के जो सब्जियों को गलाओगे ना तो वो टेस्ट नहीं आएगा। इस तरह सब्जियों का टेस्ट निखर कर आएगा और जो उसमें विटामिन्स होते हैं ना तो वो भी जो है ना वो पानी में तैरेंगे नहीं, सब्जियों में ही रहेंगे। तो ज़्यादा हमने इसको कुक भी नहीं करना, मतलब दम में ही ना इस ये सब्जियां गल जाएंगी। और Macaroni जो है उसको मैंने पहले बॉयल करके रख लिया था और अब जो है मैं उसको इसके अंदर डालती हूँ। और Macaroni जो है ना है <laughs> डालते डालते फिर मेरे से लगता है दोबारा ये क्लिप ऐड हो गया, उसके लिए आप लोग जो है ना दोबारा देख लो। इस तरह से मैंने Macaroni डाली है और Macaroni जो है ना मतलब ठंडे पानी से जब गुजारते हैं तो वो इस तरह से जम जाती है और आप लोगों की भी जमती होगी, टेंशन किसके में क्या बात है। तो हम जो है ना इसको ऐसे ही उंडेल देते हैं और फिर साथ केचप डाल लो, आपने केचप डालना है केचप डाल लो, मैं चिली गार्लिक सॉस डाल रही हूँ और क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा है तो इसलिए मैं ज़्यादा डाल रही हूँ, लेकिन जो है ना मेरी क्वांटिटी के हिसाब से ये सब कुछ पूरा पूरा है, कुछ भी ज़्यादा नहीं है। और आप यकीन जाने इतनी मज़े की ये Macaroni बनी है ना, <laughs> आप फिर बोलेंगे कि इतनी तारीफ़ें कर रही है, उसके लिए सॉरी बार बार कर रही हूँ। मतलब अच्छी रेसिपी है और मेरा दिल है कि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं, जो जो व्यूवर्स हैं, उनको अच्छी रेसिपी जो है ना मतलब यकीन आ जाए कि अच्छी, वैसे तो आपको देख के भी अंदाज़ा लगेगा कि कैसी बनी है, लेकिन इसलिए मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि अगर आप अपने तरीके से बनाते हो तो एक दफ़ा ये तरीका भी ना ट्राई करो। तो इस तरह से फिर इसको मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद जो है ना इसकी लुक कुछ इस तरह से है। अच्छी तरह से आपने इसको मिक्स करना है। यहाँ पर मैं चूल्हा जो है वो फुल आंच ऑन करके, मतलब फुल तेज़ करके चूल्हा, तो इसको मिक्स कर लेती हूँ। तो जी सात चमचे जो हैं वो भी खड़का खड़कू के, ताकि जो हमसाए हैं उनको भी पता चले कि आज कुछ पक रहा है। तो खैर जी यहाँ पर Macaroni जो है वो पककर तैयार हो चुकी है और फाइनल लुक आप देखें ज़रा भी जुड़ी हुई नहीं है और हर चीज़ें सब्जियाँ वगैरह हर चीज़ खिली खिली है और बहुत लजीज बनी है। और अब खाना वगैरह खाया है और उसके बाद मैंने आपसे ड्रेस Share करना है, ये मैं कैसे भूल सकती हूँ। ये ड्रेस है, ये मेरी आंटी का ड्रेस है, तो मैंने उनको स्टिच भी करके देना है। ये इस तरह से ऑर्गेन्जा स्टफ पे है, पार्टी वेयर है, अगर आपने लेना है तो आप ले सकते हो। मैं आपको इसका कोड भी बताऊंगी, इसकी प्राइस भी सब कुछ बताऊंगी। तो इस तरह से इसकी एम्ब्रॉयडरी और एम्ब्रॉयडरी इतनी नीट और अच्छी वाली एम्ब्रॉयडरी है, ऑर्गेन्जा फैब्रिक है। तो लेकिन जब इस पर लाइनिंग अभी आपको जो है ना नीचे से नज़र आ रहा है तो इसलिए एम्ब्रॉयडरी उठ के नहीं नज़र आ रही होगी, लेकिन जब ब्लैक लाइनिंग लगेगी नीचे तो उस वक्त जो है ना इसकी एम्ब्रॉयडरी ज़्यादा वाज़ेह नज़र आएगी और इसके बंच भी काफ़ी दिए गए हैं। ये इसकी नेक का बंच है मतलब पैच बोल लो। इस तरह से काफ़ी खूबसूरत सा और डिसेंट सा है। ये देखें, इस पर हैंड वर्क है, पर्ल्स भी हैं और वो तिल्ला जो होता है ना उसका भी वर्क है। तो ये इसके ये बैक साइड है, बैक साइड पे भी फुली जो है ना एम्ब्रॉयडरी है तिल्ले की और थ्रेड की जो है ना ऑल ओवर। और उसके बाद ये इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव्स पे अच्छा आ, मतलब शोल्डर वाली साइड पे भी एम्ब्रॉयडरी है और जो फ्रंट आना है ना उस तरफ भी एम्ब्रॉयडरी है, मतलब स्लीव्स भी फुल एम्ब्रॉयडरीड है। और ये इसके बंच आगे मतलब के पैचेस है दामन के आगे और बैक दामन के आगे, फ्रंट दामन के हो गया और स्लीव्स का भी है और ये पोंचे का है शायद, आ, मैं देखती हूँ, हाँ जी पोंचे पर है। तो ये इसके पोंचे का बंच है और ये इसका मॉडल पिक है। ये है मिशा मिनाहल, हाँ मिनाहल का कोड है ज़ीरो सॉरी सिक्स ज़ीरो सिक्स, हाँ तो वॉल्यूम ज़ीरो सिक्स है इसका। तो इसकी प्राइस भी आपको बताती हूँ। ये इसकी ट्राउज़र है, ट्राउज़र का फैब्रिक है। तो ये भी बहुत अच्छे वाली जो है ना रॉ सिल्क वो है। एक मिनट में आपको निकाल के दिखा, इस तरह से है। इसका ना प्योर ब्लैक कलर है और अच्छे वाला ब्लैक कलर है और इसकी प्राइस जो है वो है एट थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टी, मतलब कि एट हंड्रेड एट थाउजेंड और फाइव हंड्रेड में आपको जो है ना मिल जाए, मतलब तैयार हो जाएगा, मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये देखें, ये इसका इस तरह से बॉक्स में आया था। तो ड्रेस वगैरह तो आपने देख लिया। अब मैंने फ्रिज की सफाई की। असल में हमारा जो ट्रांसफार्मर है ना लाइट, वो कल से ख़राब थी तो आज आई है। तो मैंने कहा कि बर्फ़ वगैरह जो है वो ऑलरेडी पिघली हुई है, तो मैं क्यों ना फ्रिज को साफ़ कर लूँ। वैसे तो रोज़ाना मतलब करती रहती हूँ, इसको भी साफ़ डस्टिंग कहने लगी थी, साफ़ सफाई करती रहती हूँ, लेकिन अब जो है ना बर्फ़ वगैरह पिघली हुई थी तो मैंने इसको डिटेल से सब कुछ निकाल के बाहर जो है वो साफ़ किया है। सारे इसके जो शेल्फ़ हैं वो वगैरह धोई हैं और वो धोने के बाद सेट वेट की हैं, सारी चीज़ें रखी हैं। और अब जो है ना मैं हाथ मुँह धो के तो अच्छे तरीके से <laughs> मतलब कि बिस्तर में बैठ गई हूँ और चाय को एंजॉय कर रही हूँ। कितना सुकून आता है जब घर के सारे काम जो है आप ख़त्म करके और बैठे हों और चाय पी रहे हों और सब चाय पी रहे हैं, आंटी को भी बना के दी है। और चाय पीने के बाद हम सो गए थे क्योंकि मुझे जो है ना काफ़ी मतलब थकावट फ़ील हो रही थी। <laughs> शायद लाइट जो है वो गई हुई थी और फ़ोन भी इतना इस्तेमाल नहीं हुआ, मतलब पावर बैंक भी थे लेकिन आंटी आए हुए थे उनके साथ थे। तो ये मॉर्निंग है, यहाँ पर मैंने मूलियाँ जो है उनको कद्दूकश किया और बारीक कद्दूकश किया तो देखें कितना मतलब कि चावलों की तरह लग रही हैं, जैसे वाइट राइस होते हैं ना। इसका मैंने पानी शानी निकाल लिया और अब मैं बाहर आई हूँ धनिया तोड़ने के लिए। तो यहाँ पर देखिए मौसम इतना खूबसूरत बना हुआ है और अब तो मूली वाले पराठे जो है ना उसका मज़ा दोबाला हो जाएगा। तो धनिया वगैरह लेके जाते हैं, ये ना हो कि वो धनिए के बगैर ही जो है ना नमक मिर्च मिक्स करके तो आंटी जो है वो पराठा बना दें।
तो यहाँ पर जल्दी से मैं धनिया वगैरह कट करती हूँ और मुझे इस साइड पे आके इतना सुकून मिलता है, कौवों की आवाज़ें आती हैं, चिड़ियों की आवाज़ें आती हैं और सुबह सुबह जो सुकून होता है ना वो इस तरफ ही आके मिलता है। और फिर इतनी अच्छी ग्रीनरी और ताज़ा ताज़ा धनिया, क्योंकि रात को फ्रिज साफ़ किया था और सारी चीज़ें जो है ना वो मैंने निकाली हुई थी और धनिया तो वैसे भी ताज़ा ही लेके जाती हूँ क्योंकि घर का है तो ताज़ा ताज़ा जो है ना उसकी खुशबू जो है वो वखरी होती है। तो इसको जो है ना मैं कट कर रही हूँ यहाँ पे और फिर वापस लेके जाती हूँ और आंटी को कहूँगी कि वो पराठे बना के दे, क्योंकि मुझे पराठा जो है ना वो किसी के हाथ का ज़्यादा मज़े का लगता है, अपने हाथ का भी मज़े का होता है लेकिन किसी के हाथ का ज़्यादा मज़े का लगता है। मुझे नानी अम्मा के हाथ का भी पराठा बहुत पसंद है और अक्सर जो है ना वो नानी अम्मा ही सुबह मेरे लिए पराठा बनाते हैं। तो धनिया वगैरह मैंने कट कर लिया और देखे फ्रेश धनिया इतना खूबसूरत लगता है ना और इसकी खुशबू भी। और मैंने सारे स्पाइसेस वगैरह डाल दिए, खुश्क धनिया, सुरख मिर्च, नमक वगैरह, और इसको मैंने मिक्स कर दिया। और चम्मच से मेरे से मिक्स नहीं हो रहा था तो मैंने इसको जो है ना हाथों से अच्छी तरह मिक्स किया है और पानी वगैरह जो है ना इसका निकाल लिया, वरना जो है ना पराठे ठीक नहीं बनते मूली वाले। तो यहाँ पर आंटी जो है वो मेरे लिए पराठा बना रही हैं और मैं उनको कह रही हूँ कि आंटी मज़ेदार सा बनाना, तो कहते हैं बेफ़िक्र हो जाओ। तो यहाँ पर मेरा मज़ेदार सा पराठा बन रहा है और अब ये बनेगा और मैं खाऊंगी। और पराठा खाने के बाद आंटी और उनके बच्चे कहते हैं कि हमारे साथ लूडो खेलो, तो मैंने कहा आपके बस की बात नहीं है मेरे साथ लूडो खेलना, हार जाओगे। तो कहते हैं हम नहीं हारेंगे। तो यहाँ पर देखें मेरा येलो है और मैं जीत रही हूँ ये। तो यहाँ पर जो है ना मैं उनको मतलब कह रही थी कि देखें इस बात की जल्दी थी ना आपको हारने की जल्दी थी, तो वो कह रहे थे नहीं नहीं नहीं, अच्छा ऐसा ही होता है। देखें मैं फ़र्स्ट आ गई हूँ। पहले जो है ना मैं हार जाती हूँ उनसे, मतलब कितनी दफ़ा हमने पहले भी वो आते हैं लूडो खेली हुई है, तो जो है ना पहले मैं उनसे हार जाती हूँ और अब जीत गई हूँ। तो देखें मैं शोही वगैरह बनी हुई हूँ और उनको जो है ना जेलस कर रही हूँ कि मैं फ़र्स्ट आ गई हूँ और आप लोग हार गए हो। वैसे नॉर्मली वो जीत जाता है मुझसे। तो इसी के साथ Vlog को करते हैं एंड, मिलेंगे नेक्स्ट Video में। अल्लाह हाफिज़।